नमस्कार, राज्यसभा टेलीविजन के कार्यक्रम Media Manthan में आपका स्वागत है। मैं हूं Urmilesh. आपकी तरह हम भी social media की तमाम सीमाओं और समस्याओं से अवगत हैं, पर यह सच है कि इन दिनों हमारे मुख्य धारा मीडिया की सबसे मुखर समीक्षा सेमिनारों, संगोष्ठियों, कुछ सीमित मीडिया कॉलम्स के अलावा social media पर दिख रही है। हम गाली गलौज करने वालों की बात नहीं कर रहे हैं, उन चंद संजीदा टिप्पणीकारों की बात कर रहे हैं जो मुख्यधारा मीडिया पर बिंदुवार सवाल उठा रहे हैं। पिछले कई सालों से रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स नामक वैश्विक संस्था प्रेस फ्रीडम का ग्लोबल इंडेक्स जारी करती रही है। पहले सिर्फ Media Manthan या the hoot या इसी तरह की कुछ और मीडिया वेबसाइटों या कुछ चुनिंदा कॉलम्स में इसकी चर्चा होती थी। इस बार के सूचकांक की हमारे यहाँ मीडिया के अन्य हिस्सों, खासकर social media में खूब चर्चा हुई। कईयों ने अपनी पोस्ट या ट्वीट में इस साल के इंडेक्स में भारत के तीन नंबर नीचे लुढ़क कर दुनिया के 180 मुल्कों में 136वें नंबर पर पहुंचने को लेकर चिंता जताई। आखिर दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र इस बार Nepal, Bhutan, Afghanistan, Nigeria, Qatar, Indonesia, Angola, Philippines, Zimbabwe, Colombia, Morocco और अल्जीरिया से भी नीचे क्यों है? इसके लिए कौन जिम्मेदार है? कोई व्यक्ति, परिस्थितियां या प्रक्रियाएं? इस दुर्गति में मालिक, मैनेजर और पत्रकार किसका कितना हिस्सा है? संस्थानों में इसकी समीक्षा कौन करे? दिक्कत यह है कि ज़्यादातर मीडिया संस्थानों में हर अधिकार प्राप्त व्यक्ति अपने आप को सर्वज्ञ मानता है और हिंदी अंग्रेजी चैनलों की सांध्यकालीन बहसों में आने वाले एंकर्स तो टीवी पत्रकारिता के सबसे बड़े भगवान बनकर उभरे हैं। सड़क की ओर और सड़क की और उनकी भाषा का फर्क मिटता गया है। उन्होंने युद्ध देखा नहीं, शायद ही कभी कभी कवर किया हो, पर वे आज के सबसे बड़े युद्ध विशेषज्ञ हैं। बहुत संभव है बनिहाल स्थित जवाहर टनल के आगे कभी कदम न रखा हो, पर वे कश्मीर के सबसे बड़े जानकार बन जाते हैं। बस्तर उनके लिए माओवादियों और सुरक्षा बलों की हिंसा का मुठभेड़ स्थल भर है। उन्हें नहीं मालूम कि वहां बड़ी संख्या में आदिवासी भी रहते हैं जिनका जीवन दोनों तरफ की हिंसा प्रतिहिंसा में रोज बरोज पिचकता जा रहा है। अंग्रेजी हिंदी के ये ज़्यादातर टीवी सितारे या संपादक क्रमशः उच्च वर्गीय या मध्यवर्गीय हिंदू सवर्ण समाजों से आते हैं, इसलिए इनकी नज़र में अवर्णों की दुनिया सबसे भ्रष्ट, जातिवादी और निकृष्ट लोगों से भरी पड़ी है। इनकी नज़र में गरीबी, बढ़ती गैर बेरो, बेरोजगारी, गैर बराबरी, जाति उत्पीड़न और महिला उत्पीड़न नहीं, तीन तलाक और गोरक्षा भारत की सबसे बड़ी समस्या है। इनके लिए युद्ध की चर्चा एक खुशनुमा जादुई एहसास है जब टीआरपी के तार इनके झंकृत हो उठते हैं। मीडिया से जुड़े ऐसे सवालों पर विभिन्न मंचों, सेमिनारों और social media के मंच पर इन दिनों लगातार चर्चा चल रही है। Media Manthan में हम ऐसे तमाम प्रयासों का अभिनंदन करते हुए आज इस बात की पड़ताल करेंगे कि समाज में उठते सवालों का हमारे मुख्यधारा मीडिया, खासकर चैनलों पर कोई असर पड़ रहा है या नहीं। इस चर्चा में हमारे साथ मौजूद हैं चार खास मेहमान। हमारे साथ हैं जाने माने वरिष्ठ पत्रकार Gautam Lahiri साहब, आप Senior Journalist हैं और साथ में भारतीय प्रेस क्लब के अध्यक्ष भी हैं। हमारे साथ हैं Biraj Swain, जो NEWS Laundry मशहूर वेबसाइट है उसकी आप Consulting Editor हैं। हमारे साथ हैं doctor Rakesh Batabyal, associate editor Jawaharlal Nehru विश्वविद्यालय, और हमारे साथ हैं Vinod Verma, एग्जीक्यूटिव कमेटी मेंबर हैं एडिटर्स गिल्ड ऑफ इंडिया के, लंबे समय तक बीबीसी के साथ उन्होंने काम किया है। शुरुआत हम करते हैं बटव्याल साहब आपसे, क्योंकि आप हम लोगों में एक ऐसे व्यक्ति हैं जो एकेडमिशियन हैं, जो जर्नलिस्ट नहीं हैं। शायद आप बाहर से देख रहे हैं दुनिया को, कैसे देखते हैं इस पहलू को जो हम इंडेक्स पर केवल नहीं जाते हैं, हम ये समझना चाहते हैं कि इंडेक्स के बहाने जो आया है कि हम 136 पर आ गए, कि क्या वाकई भारत में जो प्रेस फ्रीडम है उसका दायरा सिकुड़ रहा है? और अगर सिकुड़ रहा है, और निश्चित रूप से सिकुड़ रहा है, सभी मानते हैं, इस पर सहमति है, और ये नहीं कि कोई दो दो तीन साल से हो रहा है, ये लगातार ये सिलसिला है, हम किसी एक सरकार को इसके लिए नहीं कह रहे हैं। लेकिन सवाल यह है कि क्या इस बात का एहसास प्रेस को है? अगर है तो संचालक, संपादक, जो स्टेक होल्डर्स हैं मीडिया में, क्या उसके लिए कोई करेक्टिव मेजर्स उनके पास है? कुछ भी ऐसा आपको दिख रहा है?
वो एक नेशनल मूवमेंट का दायरा था जिसमें हम लोगों ने एक प्रेस फ्रीडम की अवधारणा बनाई, हमने अंग्रेजों को अटैक किया, अपने सोशल क्वेश्चंस को अटैक किया। मेरे ख्याल से वो दायरा, जैसे ही वो दायरा उस पर नेशनलिज्म पे ही अटैक होने लगा है, मेरे ख्याल से प्रेस फ्रीडम भी उसमें जुड़ा हुआ है कहीं पर।
बिल्कुल संक्षेप में हम फिर आपके पास आएंगे, लेकिन दो और छोटे-छोटे पॉइंट हम आपके सामने रखना चाहते हैं कि जो इस वक्त इस वक्त इसके इंडेक्स के आने के बाद क्रिटिसिज्म हो रहा है मीडिया का, और अगर आप social media पर जाएं, गाली गलौज करने वालों की बात मैं नहीं कर रहा हूं, वाकई जो संजीदा लोग हैं, बड़े पैमाने पर रिएक्शंस आ रहे हैं, कमेंट्रीज आ रही हैं, टिप्पणियां आ रही हैं। कोई उसमें प्रोफेसर है, कोई लेक्चरर है, कोई मास्टर है, टीचर है प्राइमरी स्कूल का, कोई मिडिल स्कूल का, उनकी प्रोफाइल आप देखिए, कोई क्लर्क है, कोई किसान है, कोई स्नातक है लेकिन छोटा मोटा धंधा करता है, ऐसे लोग भी मीडिया पर गंभीर सवाल उठा रहे हैं। तो क्या ये माना जाए कि इस बहाने हमारे देश में social media के जरिए हो या क्योंकि और कोई फोरम नहीं था, लेटर्स टू एडिटर अखबारों में ख़त्म हो रहे हैं, टेलीविज़न के पास कोई मैकेनिज्म नहीं है, कोई ऐसा फोरम नहीं है जिससे कि वो अपने दर्शकों की बात सुन सकें कि उनके बारे में उनकी क्या राय है, तो क्या ये मीडिया जागरूकता बढ़ रही है ये माना जाए, और उसका कोई सबाल्टर्न एक एक परिप्रेक्ष्य है, क्योंकि बोलने वाले लोग आमतौर पे बहुत पिछड़े समाजों के हैं, साधारण लोग हैं जो पहली बार शायद social media के जरिए संवाद कर रहे हैं।
आपने बहुत ही गंभीर सवाल ही नहीं, जवाब भी दे दिया है। बात ये हो रही है कि मीडिया अब जो है बाहर कहीं नहीं है, अब ड्राइंग रूम में है, बेडरूम में है। हमारी सुबह शुरू होती है मीडिया के द्वारा आकलित समाज के परिप्रेक्ष्य से, और मेरे ख्याल से अब जो जो एक तरह से एक भयावह वातावरण बना है युद्ध का, लड़ाई का, तो वो लोगों को इवन जो आज तक दूर दूर से सलाह देते थे, सपोर्ट करते थे वायलेंस का, अब उनको खुद उसमें शामिल हो गए हैं। उन्हें लग रहा है, डर लगने लगा है। ये जो डर का माहौल बना है वो मेरे ख्याल से बहुत लोगों को अब इनकरेज कर रहे हैं कि आके उसको क्रिटिक करें।
विराज, आप कैसे देखती हैं इसी सवाल को कि क्या एक मीडिया जागरूकता बढ़ी है, उसका एक सबाल्टर्न पर्सपेक्टिव इमर्ज कर रहा है, क्योंकि मुख्य धारा मीडिया से उसके उसमें डोमिनेंस जिन लोगों का रहा है, वर्चस्व जिन लोगों का है, उससे एक गहरा सामाजिक विक्षोभ भी है। डेमोक्रेसी का सवाल उठा रहे हैं राकेश जी, वो कह रहे हैं कि अगर हमने बेहतर डेमोक्रेसी हासिल की होती तो हमारा प्रेस भी बेहतर होता। आप ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को देख लीजिए, आखिर जीडीपी की ग्रोथ से क्या हम तय करेंगे कि विकास हो रहा है? और अगर दुनिया के जिन मुल्कों में डेमोक्रेसी बेहतर है, एसडीआई बेहतर है, वहाँ फ्रीडम ऑफ प्रेस में भी वो सबसे ऊपर है।
अब आपने बोला कि ये ऑल्टरनेटिव नैरेटिव है या कि सबऑल्टर्न का अटैक है या सबऑल्टर्न का क्वेश्चन करना, मुझे लगता है सबसे जो बेहतर, गुस्से से ज़्यादा मुझे लगता है ये battle of dominance of narratives है कि हमारा जो ज़िंदगी की सच्चाई है वो इतना दूर क्यों है जो हम टीवी स्क्रीन में देखते हैं या न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं।
या या सिर्फ एक गुस्सा है, क्या है?
और ये कब से आ रहा है, लेकिन आपने सही बोला कि पिछले दो तीन दिनों में प्रेस, एक तो प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में हमका हमारा गिरना और वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे इतना हास्यास्पद है, आई थिंक दोनों करीब करीब में हो गए, इसीलिए पता चला।
दोनों एक साथ लगभग।
नहीं तो पनामा में बस चार ब्लैकआउट स्टोरीज की बात करूंगी जो बहुत ही बड़े थे, जिसपे social media ने भयंकर क्वेश्चन किया।
बहुत अच्छी, बहुत अच्छी।
पनामा पेपर्स इस साल प्यूलित्जर,
नहीं आप, लेकिन आप डाइवर्ट ना हो, आप वो बेहतर उसी मुद्दे पर आएँ।
नहीं नहीं नहीं, हाँ मैं उसी मुद्दे पे बोल रही हूँ कि social media ने जो चार ब्लैकआउट स्टोरी पिछले कुछ सालों में, और आपने सही बोला कि खाली इसी सरकार की नहीं, पहले वाले सरकार, कोई भी रजीम रहे, ये जो हमारा मुख्य धारा का मीडिया कुछ स्टोरीज को दबा देना, कुछ स्टोरीज के ऊपर बिल्कुल ही सवाल कवरेज ना करना, उसको social media ने बेहतरीन रूप से उस पर क्वेश्चन किया। एक सेकेंड मैं प्लीज़ बताना चाहती हूँ, पनामा पेपर्स पे जो सन्नाटा था, इस पर एक्चुअली social media ने पूछा था सन्नाटा क्यों है।
हाँ।
जब उसे प्यूलित्जर प्राइज़ मिला तब social media में बहुत सारे ऐसे ट्विटर हैंडल्स हैं, जैसे आपने बोला रोहित चोपड़ा के ट्विटर हैंडल हैं, ऐसे लोग हैं जिन्होंने पूछा था सन्नाटा क्यों है। उसी तरह से कटार, कटार से जब हमारे श्रमिक के मौतें होने लगी और उनके बॉडी बैग्स आने लगे, और हमारे प्रधानमंत्री गए थे पिछले साल कटार, स्टेडियम भर दिया था स्लोगन ईयरिंग से, लेकिन कोई भी बातचीत नहीं हुई कटार गवर्नमेंट के साथ कि हमारे वर्किंग क्लास की स्थिति कैसी है। social media ने इस पर बहुत ही बेहतरीन सवाल उठाए थे।
नहीं, लेकिन हम हम ये समझना चाहते हैं कि जो इस वक्त आलोचना हो रही है मुख्य धारा मीडिया की, social media के जरिए या दूसरे और माध्यमों से, हमने हाल के दिनों में देखा कई यूनिवर्सिटीज़ में, यहाँ तक कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के कई कॉलेजेस में सेमिनार हुए हैं जिसमें लोकतंत्र और मीडिया को लेकर डिस्कशंस हुए हैं। तो ये क्या एक वैकल्पिक नैरेटिव जिसकी बात आप कर रही हैं वो उभर रहा है और इसका कोई सबाल्टर्न पर्सपेक्टिव है?
आ, मुझे लगता है एक तो हाँ, मुझे लगता है एक तो थकान हो गई है कि क्यों हमारी लिव्ड एक्सपीरियंसेस और लिव्ड रियलिटी इतनी अलग है स्क्रीन से।
मैं ये ये समझना चाहता हूँ।
दूसरा मुझे लगता है चूंकि हम अमेरिका से बहुत सीखते हैं, अमेरिका हमारे लिए एस्पिरेशनल देश है, हमें इससे भी शर्म होने लगा है कि अमेरिका इतना भयंकर पुशबैक कर रहा है ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन को। अमेरिका, अमेरिकन मीडिया आज की तारीख में बहुत ही बढ़िया चैलेंज, अपना जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जो वो खो दिया था वो भी, हाँ आपने किया है एपिसोड, बिल्कुल मुझे लग, हाँ।
हमने उस पर एक अच्छा शो किया है MEDIA Manthan में, ठीक ठाक था आप लोगों की कृपा से। लेकिन मैं गौतम ये समझना चाहता हूँ कि जो स्थितियाँ अभी हैं, अभी मैं, मैं एक ट्वीट देख रहा था राजदीप सरदेसाई का। राजदीप सरदेसाई ने आ, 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 जब मेरा भी उनसे संवाद हुआ तो उन्होंने बताया था कि हाँ ये बिल्कुल सही है घटना। उन्हें किसी ने धमकी दी और वो धमकी बाकायदे उनके संस्थान को भी आई कि या तो आप राजदीप सरदेसाई के खिलाफ कार्रवाई कीजिए वरना हम इनके खिलाफ और आपके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे और एफआईआर करेंगे पुलिस में। मामला क्या था? उन्होंने अपने शो में जो इंडिया टुडे टीवी के लिए वो करते हैं, उसमें प्रोफेसर nandini sundar, जो देश की ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक जानी मानी समाजशास्त्री हैं, उनको उन्होंने आमंत्रित कर दिया था छत्तीसगढ़ इशू पर बोलने के लिए।
हम्म
तो इस अपराध विद इन द कोर्ट के लिए एक अचानक उनके पास आता है संदेश और उनके संस्थान को कि हम ऐसा कर देंगे। ये जो पहलू हैं, इसके बावजूद कि हम बहुत सारे इश्यूज़ पर डिस्कस कर रहे हैं कि हम मीडिया में आ, क्या समस्याएं हैं, प्रेस फ्रीडम की क्या समस्याएं हैं, क्रॉस मीडिया होल्डिंग की क्या के, के इम्प्लीकेशंस क्या हैं, न्यूज़ रूम में डाइवर्सिटी ना होने के क्या परिणाम निकल रहे हैं, लेकिन ये जो पहलू जो मीडिया से बाहर का है, इस पर क्या आपका कहना है? ये ट्रेंड क्या बढ़ रहा है? क्या हम हम किसी खतरनाक मुकाम की तरफ जा रहे हैं? क्या कहेंगे आप?
देखिए, निश्चित तौर पे बहुत ही चिंताजनक विषय है, क्योंकि ये जो बढ़ रहा है समस्या, इसका तो सबूत है कि हम प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत का स्थान नीचे तीन तीन पॉइंट और भी नीचे चला गया, क्योंकि जितना देश में लोकतंत्र है उसी देश का आंकड़ा हिसाब इस किताब करके वो स्टैंडर्ड एक मापदंड करके उसको बनाया गया कि कौन सी देश कौन सी स्थिति में है। अगर भारत पहले जो था आज अगर नहीं है तो ये तो निश्चित चिंताजनक विषय है कि डेफिनेटली आप जो प्रॉब्लम का बात बोल रहे हैं वही तो फ्रीडम से जुड़ा हुआ है, तो वो तो प्रॉब्लम डेफिनेटली पहले से थोड़ा बढ़ गया है, इस विषय में तो कोई संदेह है नहीं। लेकिन साथ साथ मेरा एक दूसरी बात कहना है कि मैं जो मानता हूँ कि ये जो प्रेस फ्रीडम का इंडेक्स जो कम हुई, इससे मीडिया का रोल क्या रहा है। ओवरऑल मीडिया कोई मिलके कोई ऐसे कोई आ, मापदंड, ऐसे कोई, मैं सेंसरशिप का बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ ऐसे कोई खबर कैसे हो, कैसे किया जाए, क्योंकि खबर तो होना चाहिए समाज में जो घटना घट रही है उसका प्रतिपालन और उसका विश्लेषण, यही तो दोनों मिला के।
लेकिन हम तो कार्रवाई किए बगैर हम कार्रवाई करा दे रहे हैं। आर्मी चीफ कह रहे हैं कि हम अगर कोई कार्रवाई करेंगे, कार्रवाई के बाद ब्रीफ करेंगे प्रेस को या समाज को बताएंगे, लेकिन कार्रवाई होने से पहले हमारा मीडिया बता दे रहा है कि दो के बदले सात को हमने मारा और उनकी कई चौकियों नेस्तनाबूद कर दी और कोई माफी भी नहीं मांगता, जबकि आर्मी चीफ कह चुके हैं।
हाँ। हाँ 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 या। वो तो मीडिया उसमें तो एक सेक्शन नहीं, देखिए इसमें तो फुल दर, नहीं माफ़ी तो कोई नहीं, कोई अगर गलत खबर भी होता है, गलत खबर के लिए कोई माफ़ी तो मैंने देखा नहीं मांगा है कोई बड़े।
लेकिन दुनिया के किस डेमोक्रेटिक कंट्री में ऐसा होता है कि आर्मी कह रही है कुछ, मीडिया कह रहा है कुछ,
हम्म नहीं बात तो सही है, मी, मीडिया थोड़ा ज़्यादा ही प्रोएक्टिव हो रहा है, शायद उसको लग रहा है कि ये इस इशू पे इस भावना को आगे बढ़ाएंगे, शायद वो हम सरकार का और कुछ नज़दीक पहुंच सकते हैं।
आखिर किसको खुश कर रहा है मीडिया?
इसमें खबर के
लेकिन विनोद, आप देश के और विदेश की बड़ी मीडिया संस्थाओं में काम कर चुके हैं। अभी जो स्थितियां सामने हैं, जो परिदृश्य नजर आता है, क्या आपको लग रहा है कि क्या ये थमेगा या ये सिलसिला नहीं थमने वाला है? Despite of criticism, despite of what Biraj कह रही हैं या राकेश जी कह रहे हैं कि एक काउंटर नैरेटिव सामने आ रहा है, एक एक नए पर्सपेक्टिव से लोग मीडिया से चाहते हैं कि वो करेक्ट अपने को करे, अपने को बदले, नहीं तो वैकल्पिक मीडिया भले ही social media के जरिए संभावना एक नहीं है, लेकिन लोग तो कुछ कर सकते हैं ना, लोग अपने संवाद के नए नए माध्यम तलाशेंगे। क्या आपको लगता है?
Urmilesh जी, थोड़ा पीछे से देखना पड़ेगा कि ये इसको हमको आ, मीडिया के लोकतंत्र से जोड़ के देखना पड़ेगा कि क्या मीडिया का लोकतांत्रिकरण हुआ है। मीडिया हमारा हमारा मीडिया तो टॉप बॉटम है, हम ऊपर बैठकर जो सोचते हैं वही नीचे हम दिखाते हैं। क्या नीचे के लोगों की आवाज़ें हैं? क्या रांची के, क्या झारखंड के, क्या बस्तर के, क्या कश्मीर के, क्या नॉर्थ ईस्ट के लोगों की आवाज़ें हमारे मीडिया में हैं? वो नहीं हैं, क्योंकि मीडिया की मिल्कियत जिस तरह से बनी है, जिसकी उसकी उसका उसका मालिकाना हक जिस तरह से बना हुआ आज़ादी के बाद से अभी तक, वो दुर्भाग्य से जो है वो उसको लोकतांत्रिक होने से रोकता है बार बार। और उसमें वो जो आपने सवर्ण और अवर्ण मीडिया की जो बात की, वो बिल्कुल एकदम सौ प्रतिशत लागू होती है कि वो एक धनाढ्य वर्ग, एक प्रबुद्ध वर्ग, जो कथित प्रबुद्ध वर्ग जो है उसके पास मीडिया है, और जो हैव नॉट्स हैं, जो वंचित लोग हैं, उनके पास मीडिया नहीं है, उनके पास कोई साधन नहीं है। अब आप social media पर आइए, social media की रीच अगर आप देखेंगे तो फेसबुक कितने लोग यूज़ कर रहे हैं। फेसबुक इस समय जो है 10 करोड़ लोगों के पास है भारत में, जो हमारी आबादी का 10% से भी कम है। और अगर आप उसको ट्विटर पे ले जाएंगे तो ट्विटर सिर्फ 2 करोड़ लोग यूज़ कर रहे हैं।
हाँ बिल्कुल।
2 करोड़ लोग यूज़ कर रहे हैं का मतलब क्या है? 120 करोड़ की आबादी में 2 करोड़ लोग कौन हैं? किन कौन लोग हैं? वो वंचित लोग तो नहीं हैं, उनकी आवाज़ें कहाँ हैं? और अगर आप फेसबुक को दो जोड़ लें, ट्विटर को जोड़ लें और व्हाट्सएप को भी जोड़ लें, तो व्हाट्सएप कौन यूज़ कर रहा है? वो तो वो वही वर्ग है ना जिसके पास स्मार्टफोन है, जिसके पास इंटरनेट है, जिसके पास ये पैसे चुकाने के उसके पास क्षमता है। तो दरअसल हाशिए पे पड़े हुए 80 से 90 करोड़ लोगों की कोई आवाज़ हमारे पास मीडिया में नहीं है और उसके लिए कोई मीडिया ही उपलब्ध नहीं है। हम चुनिंदा लोग ये सोच के खुश हैं कि social media बहुत बढ़ रहा है, ये मीडिया बढ़ रहा है और तरह तरह के नारे हैं। देखिए, हम इसको रथ यात्रा के समय से देख सकते हैं कि मीडिया कैसे हाईजैक होता है और उसकी आवाज़ें कैसे चुरा ली जाती हैं और कैसे उसको एक तरफा कर लिया जाता है। और रथ यात्रा से देख लेकर अभी तक देख लीजिए, कभी हम प्रेस्टिट्यूट हो जाते हैं, कभी हम जो है बिकाऊ मीडिया हो जाते हैं, कभी बिके हुए मीडिया हो जाते हैं, कभी जैसे राजदीप को धमकी मिली उस तरह की धमकियां हैं। तो
लेकिन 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 विनोद, सवाल इस बात का है कि जब हम मीडिया कहते हैं तो मीडिया क्या है? आई मीन, उसमें मालिक है, उसमें पत्रकार हैं, उसमें अहमदाबाद से लेकर कोलकाता तक से पढ़कर आए हुए एमबीए करके प्रबंधक हैं। अब सवाल यह है कि इन तीनों के बीच में जो सत्ता संरचना है, जो कारपोरेट है, जो विज्ञापनदाता हैं, इनके बीच फंसा हुआ जो मीडिया है, इसके लिए कसूरवार कौन ज़्यादा है? सबसे ज़्यादा जिम्मेदार, जवाबदेह कौन है? क्या मीडिया की संरचना में कोई ऐसी चीज़ है जो इसको, जिसकी तरफ राकेश जी ने इशारा किया कि इसको फ्री हो न होने देने के लिए शायद अभिशप्त कर देती है?
एकदम ठीक कह रहे हैं। मीडिया मीडिया कहने से जैसे आ, जब मुझे कहते हैं कि आ, मीडिया बिकाऊ है तो मेरे मुझ पर, मेरे फेस पर कहते हैं कि बी क्या मीडिया बिकाऊ है। मैं क्या मीडिया हूँ? मैं एक श्रमजीवी पत्रकार हूँ, पिछले तीस साल से पत्रकारिता कर रहा हूँ। पर क्या मैं मीडिया पर मालिकाना हक मेरा है? क्या मीडिया पे मालिकाना हक आपका है? क्या मीडिया पे मालिकाना हक किसी भी श्रमजीवी पत्रकार का है? एक आध दो संस्थानों को अपवाद की तरह छोड़ दें तो नहीं है। जो जो ब्रिटेन में जो आ, जो मॉडल उन्होंने अडॉप्ट किया है ट्रस्ट बना के काम करने का, वो वो यहाँ तो नहीं है।
जी
तो बिकाऊ कौन है? बिकाऊ वो है जो मीडिया का मालिक है, जिसके पास अलग अलग तरह के उसके आ, आ,
जी आ, आ, विनोद मैम फिर आपके पास आएंगे, लेकिन राकेश जी मैं बिल्कुल संक्षेप में, हमारे पास समय वाकई कम है। आ, जो प्रेस फ्रीडम की आपके हिसाब से जो भारत में इस वक्त जो बड़ी चुनौतियां हैं, हमने इंटरनेट की भी चर्चा कर ली, व्हाट्सएप की चर्चा कर ली, सबकी कर ली, लेकिन हम ये भी जानते हैं कि अपने मुल्क में जब कभी कहीं स्थितियाँ थोड़ी सी भी लगता है कि चुनौतीपूर्ण है, इंटरनेट डिस्कनेक्ट कर दिया जाता है, बैन, इंटरनेट बैन भारत में बहुत फ्रिक्वेंट है। और 2014 से 8 दिसंबर 2016 तक, मैं इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट कोट कर रहा हूँ, इन्होंने बताया कि 250 दिन डिफरेंट स्टेट्स में इंटरनेट बैन रहा। कश्मीर में 2016 के दौरान 60% बैन ऑल नेटवर्क्स, सभी नेटवर्क 60% लगभग बंद रहे। अभी भी आप जानते हैं कि जम्मू कश्मीर में बैन चल रहा है। मेरा ये कहना है कि, और ये केवल जो आंकड़ा है 250 दिन का जम्मू कश्मीर का नहीं है, देश के अलग अलग राज्यों का है। यहाँ तक कि सबसे समृद्ध कहे जाने वाले पड़ोसी राज्य दिल्ली से बिल्कुल बगल में हरियाणा, वहाँ भी कुछ समय पहले बैन हुआ था इंटरनेट। लेकिन हम दूसरी बात, हम आपसे समझना चाहते हैं कि आपके हिसाब से प्रेस फ्रीडम की बड़ी चुनौतियाँ जो हैं भारत में क्या है?
सबसे बड़ी चुनौती है कि Bharat as a as a society और प्रेस पर्टिकुलरली और लार्जर मीडिया, थिएटर, प्ले, वो दुनिया में किसी भी प्रोग्रेसिव मूवमेंट का हिस्सा नहीं है। हम इसराइल के सपोर्ट में हैं, लेकिन सीरिया में क्या हो रहा है, इराक में क्या हो रहा है, वो केवल फॉक्स न्यूज़ के रिपीट नोशन दिखा रहे हैं। हम किसी भी प्रोग्रेसिव मूवमेंट के, किसी भी इक्वालिटी के मूवमेंट के कोई पक्षधर नहीं है। ना ये जो ये इंस्पिरेशंस होती है मीडिया के लिए, फोर्टीज़ फिफ्टीज़ में हम रशियन रेवोल्यूशन के साथ इंडियन जर्नलिस्ट मोटिवेट होते थे, क्यूबन रेवोल्यूशन से मोटिवेट होते थे, American Vietnam anti Vietnam fight से मोटिवेट। आज हमारी मोटिवेशन जो है फैशन परेड क्या क्या हो ये तब्दीली, क्योंकि हम मीडिया धीरे धीरे संकुचित वर्ग के साथ वो स्टेट का सपोर्ट हो, इस स्टेट के साथ वो मिक्स हो रही है और लार्ज पॉपुलेशन जो उसके
ये ये तब्दीली क्यों नहीं? पहले भी मीडिया में अपर कास्ट ही से लोग आते थे, मिडिल क्लासेस से आते थे या हायर मिडिल क्लास से आते थे, लेकिन उनके अंदर जो लिबरलिज्म था, या गरीबों के लिए, पिछड़ों के लिए आगे उठाने का एक दर्द होता था, वो कहाँ गायब हो गया?
एग्जैक्ट वो क्योंकि हम अपने आप को अचानक हम अपने आप को बहुत बलशाली ग्लोबल लीडर पावर ये समझने के चक्कर में हमने क्या किया है, अपने आप को जी सेवेंटी सेवन से हटा के जी ट्वेंटी में डाल दिया।
यही सवाल आपसे।
आ, ये जो तब्दीली है इसका जो सबसे बड़ा कारण मुझे लगता है अभी एंड्रू स्मिथ ने गार्डियन में लिखा है, इस सद, हमारे जनरेशन को हमारे जनरेशन को सबसे ज़्यादा सबसे ज़्यादा मारेगा कन्वीनियंस, आराम पसंद होना, न्यूज़ रूम का एलिटिज्म होना, सेल्फ सेंसरशिप, ये सब एक बात है।
Pointed pointed we don't have time.
ड्रकोनियन लॉज है और भी ड्रकोनियन बनते जा रहे हैं, हेट स्पीच के लिए हो या फिर सेडिशन के लॉज हैं, वो भी अलग बात है। लेकिन ये जो इलीट क्लास का कैप्चर है एडिटोरियल के ऊपर, श्रमजीवी पत्रकारों का working condition, Majithia wage board अब तक इम्प्लीमेंट ना होना और लड़ाइयाँ और इखरी बनती जाना कि मारुति सुजुकी वर्कर्स यूनियन के ऊपर इतना बेहतरीन जज इतना जजमेंट आया, बेहतरीन नहीं जजमेंट आया है, उसमें 117 बच्चे पाँच साल के जेल के बाद छोड़े गए हैं। वो हमारा प्राइम टाइम में हर दिन बजना चाहिए था, रात रात भर बजना चाहिए था, कारपेट कवरेज मिलनी चाहिए थी। लेकिन वही है, मालिकाना हक जिनके पास है वो मारुति से एडवर्टाइजमेंट लेंगे, एड रेवेन्यू में आप चलाएंगे मीडिया। एक प्रतिशत पे, इतने विषम समाज में एक प्रतिशत के इंडस्ट्रियलिस्ट और पावर इलीट के पैसे से आप मीडिया चलाएंगे तो उन्हीं का ही मेगाफोन बनेंगे आप।
Point वही गौतम, बिल्कुल संक्षेप में इसी सवाल का जवाब।
देखिए, एक्चुअली हम लोग डिस्कस कर रहे हैं ना कि आइडियलिस्टिक मीडिया कैसे हो, इसके ऊपर। आज़ादी के पहले जो मीडिया था, आज़ादी के बाद पोस्ट लिबरलाइजेशन मीडिया का रोल ही बदल चुका है।
या
तो इसलिए इस कॉन्टेक्स्ट में जैसे अब व्हाट्सएप social media का बात बोल रहा है कि, कि चुनिंदा लोग देखते हैं, प्रिंट मीडिया की कितना प्रसार हुआ है भारत में, जैसे लिटरेसी बढ़ा है ऐसे हिसाब से प्रिंट मीडिया भी बढ़ा नहीं है। मेरा मैं एक छोट
विनोद, विनोद आ, आपकी राय बिल्कुल संक्षेप में समाप्त करें अपनी बात।
देखिए, मीडिया का प्रसार तो सीमित है और वो आम जन तक पहुंच रहा है नहीं पहुंच रहा है हम नहीं जानते। कुल छः करोड़ अखबार हैं जो गौतम जी पूछ रहे हैं, और छः करोड़ अखबार कितने सारे भाषाओं में मिला लें तो, पर social media जो है उसकी एक एक भूमिका बनी है, वो भूमिका धीरे धीरे बढ़ेगी ऐसी उम्मीद करनी चाहिए। उसमें वो आवाज़ें जो जो मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आ रही हैं, कम से कम वहाँ आप आ रही हैं, इस पर हमको संतोष करना चाहिए।
जी, मुझे लगता है कि आप चारों लोगों ने इस जटिल और चुनौतीपूर्ण विषय पर अपनी राय बहुत बेबाक ढंग से रखी है। बहुत सारे इश्यूज़ हैं आ, उस प्रेस फ्रीडम की चुनौतियों में, उसमें विज्ञापन आधारित मीडिया का प्रश्न है जिसकी तरफ इशारा किया विराज ने, सेल्फ सेंसरशिप जिसकी तरफ हम सब जानते हैं इस बात को, मानहानि का डर, प्रेस फ्रीडम के संवैधानिक प्रावधानों का भी अभाव, यह भी एक प्रश्न है, स्वामित्व का संदर्भ, मीडिया ताकतवर के प्रोपेगेंडा का उपकरण बनता जा रहा है, यह भी सही है। हम तो अब ये नहीं कहते कि कोई न्यूज़ प्लांट करा रहा है, हम तो ये पूछ सकते हैं सवाल कि प्लांट कहाँ नहीं हो रहा है। इसके अलावा frequent ban on internet and other mediums, cross media holding अपने आप में एक बहुत बड़ा संकट है। और सबसे महत्वपूर्ण है इन सब के बीच में न्यूज़ रूम में विविधता का घोर अभाव। शायद दुनिया के किसी भी बड़े देश में न्यूज़ रूम में विविधता का ऐसा अभाव शायद ही कहीं दिखता हो। पत्रकार जो आजकल केसेज में फंसाए जा रहे हैं, धमकियां दी जा रही हैं, हत्याएं तक हो रही हैं, मुझे लगता है कि ये सारे पहलू बहुत महत्वपूर्ण हैं, लेकिन कोई विचार करने को तैयार तो हो। विचार हो रहा है, समाज में हो रहा है, संगोष्ठियों में ही केवल नहीं हो रहा है। लोग अब कस्बों में, गांव के चौराहों और चौवालों पर भी कर रहे हैं। social media में जो आ रही हैं बातें, उसका रिफ्लेक्शन है। इन शब्दों के साथ आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, देखते रहिए राज्यसभा टेलीविज़न।